Uttarakhand के pauri garhwal जिले में landslide की चपेट में आने से तीन लोगों की मौत हो गई। यह हादसा सोमवार की सुबह पांच बजकर बीस मिनट पर Rishikesh Badrinath राष्ट्रीय राजमार्ग पर हुआ। SDRF की टीम मौके पर पहुंच गई है और अपना अभियान चला रही है। Landslide की चपेट में आने से जिन लोगों की मौत हुई है वे JCB और Pokeland मशीन के ऑपरेटर थे और एक construction company से जुड़े हुए थे। सभी सड़क चौड़ीकरण का काम करके वापस अपनी साइट पर लौट रहे थे, लेकिन Kodiyala के पास अचानक हुए भूस्खलन की चपेट में आ गए। इसके बाद दोनों मशीनें समेत ऑपरेटर्स नदी की ओर खाई में गिर गए और तीन लोगों की मौत हो गई। मरने वालों की शिनाख्त JCB ऑपरेटर प्रभात राजेश और Pokeland ऑपरेटर संजीव कुमार के रूप में हुई है। दोनों पंजाब के रहने वाले हैं और तीसरे की शिनाख्त होना अभी बाकी है। Uttarakhand में इस साल भी बारिश, बाढ़ और landslide से बड़े पैमाने पर तबाही मची है। पर्यावरण विशेषज्ञों का आरोप है कि पहाड़ी राज्य में अंधाधुंध निर्माण के चलते landslide के मामलों में बेतहाशा बढ़ोतरी हुई है। Landslides के चलते राज्य में जगह-जगह सौ से ज्यादा सड़कें बंद पड़ी हैं। वहीं मौसम विभाग का अनुमान है कि छब्बीस और सत्ताईस अगस्त को देहरादून, पौड़ी, हरिद्वार, टिहरी, नैनीताल, चमोली, पिथौरागढ़ और बागेश्वर जिले के कुछ हिस्सों में जबरदस्त बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक जून से उन्नीस अगस्त तक राज्य में सात सौ चौंसठ दशमलव तीन एम एम तक बारिश हो चुकी है, जो कि सामान्य से थोड़ी कम है। अभी भी पूरे राज्य में सामान्य से दस फीसदी कम बारिश हुई है, लेकिन इसके चलते landslide के मामले बढ़े हैं। Bureau report, gonews.